अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के अगले टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं। देखिए, आप लोग जानते हैं कि कुछ दिनों से Urdu Grammar चल रहा है और इसमें आप लोग को पढ़ा रही हूँ ism kya hai, और जो एकदम शुरुआत से Urdu Grammar नहीं पढ़ा रही हूँ, जो आप लोगों का इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो पढ़ा दे रही हूँ। जैसे कि इस्म हो गया, इस्म मारफा, इस्म नकरा, इस्म आला, इस्म सूत, इस्म ज़मीर, इस्म सिफत वगैरह वगैरह, जितना भी इस्म से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है ना, वो हर एक टॉपिक आप लोगों को एक एक करके पढ़ाते आ रही हूँ। और उसी इस्म का तीन टॉपिक और बचा हुआ है, Isme Masdar, Isme Mastaq और Isme Jamid। इन तो इन तीनों टॉपिक को आज के इस वीडियो में हम लोग एक एक कर कर समझ कर, पढ़ कर और कंप्लीट कर लेंगे। आज आप लोगों का इस्म कंप्लीट हो जाएगा। जितना भी इसमें मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, अगर नहीं पढ़े हैं इस्म मारफा, इस्म नकरा, इस्म ज़मीर, Isme Mastaq, Isme Mastaq तो पढ़ाना है, इसमें सिफ़त, इसमें आला, इसमें सूत, इसमें इशारा वगैरह, इसमें इस्तिफ़हाम, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। तो आप लोग इसका पहला वाला वीडियो देख सकते हैं, Urdu Grammar का हर एक चीज़ बता चुकी हूँ। इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो जितना भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये हर एक चीज़ मैं पढ़ाते आ गई हूँ और तीन टॉपिक बचा हुआ है जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। इसमें आज के इस वीडियो में समाप्त हो जाएगा। फिर मैं आप लोगों को पढ़ाना स्टार्ट करूँगी फ़ेल, फ़ेल यानी कि वर्ब, फ़ेल के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो पढ़ वो पढ़ा दूंगी। एकदम शुरुआत से नहीं पढ़ा रही हूँ मैं आप लोगों को, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो पढ़ा रही हूँ, ठीक। तो फ़ेल में जो फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तकबिल, ठीक, फ़ेल लाजिम वगैरह, वो मैं आप लोगों को अब नेक्स्ट वीडियो से आप लोगों को मिलता रहेगा फ़ेल का। तो आज के इस वीडियो में चलिए फटाफट इसमें कंप्लीट कर लेते हैं। ये जो तीनों टॉपिक है ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है और इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोग इन सभी टॉपिक्स को समझेंगे, ठीक। तो देखिए, जो सबसे पहला टॉपिक है वो है Isme Masdar। Isme Masdar किसे कहते हैं? वह इस्म है जो खुद तो किसी से ना बने लेकिन उससे बहुत से इस्म और फ़ेल बने। Isme Masdar वह इस्म है, वह नाम है जो खुद तो किसी से ना बने हो लेकिन उससे बहुत से इस्म और बहुत से फ़ेल, यानी कि उससे बहुत से नाम और बहुत से फ़ेल यानी कि वर्ब बन जाए। जैसे कि देखिए, लिखना है, लिखना जो है ना ये एक इस्म है, नाम है, और लिखना किसी और दूसरे इस्म से तो बना नहीं है, लेकिन हाँ लिखने से दूसरा नाम बन सकता है। जैसे कि लिखने वाला, लिखने वाला, लिखने वाली, लिखावट, लिखता है, लिखती है। तो लिखना से दूसरा शब्द, दूसरा इस्म बन जा रहा है, तो इस लिखना को बोलेंगे आप लोग Isme Masdar। मतलब जिस इस्म से, जिस नाम से कोई दूसरा इस्म बने, दूसरा नाम बन जाए। लिखना से लिखने वाला भी बन जा रहा है, लिखावट भी बन जा रहा है, लिखती है, लिखने वाली, ठीक, लिखो, तो लिखना से ये सभी इस्म बन जा रहे हैं, सभी शब्द बन जा रहे हैं। आप बोल सकते हैं फ़ेल भी बन सकता है, लिख रही है या फिर लिखती है, तो ये क्या है, फ़ेल है। तो लिखना हो जाएगा आप लोग का Isme Masdar। जिससे ढेर सारे, जिस इस्म से ढेर सारे नाम बन जाए, ढेर सारे फ़ेल बन जाए, उसे क्या कहते हैं, Isme Masdar। उसी तरह है पढ़ना, पढ़ना से बन सकता है पढ़ाई, पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, जबकि पढ़ना किसी दूसरे इस्म से नहीं बना है, लेकिन हाँ पढ़ना से दूसरा इस्म बन सकता है, पढ़ने वाला, पढ़ाई, ये सब। तो पढ़ना क्या हो जाएगा आप लोग का isme masdar. उसी तरह हंसना, हंसने वाला, हंसी वगैरह, तो हंसना क्या हो जाएगा isme masdar. तो जिस इस्म से याद रखना है, जिस इस्म से, जो इस्म किसी दूसरे इस्म से ना बना हो वह नाम, इस्म मतलब क्या, नाम, तो वह नाम जो किसी दूसरे नाम से ना बना हो लेकिन उस इस्म, उस नाम से कोई दूसरा ढेर सारा नाम बन जाए, इस्म बन जाए, उस नाम को कहते हैं हम लोग isme masdar। याद रखना है, ये आप लोग के एग्जाम में पूछता है। अब देखिए आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। पूछता है कि दर्ज ज़ैल में से कौन isme masdar है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा। निम्नलिखित चार ऑप्शन में से आप लोगों को बताना है कि दर्ज ज़ैल मतलब चारों ऑप्शन में से isme masdar कौन है। चार ऑप्शन दिया रहेगा और उसी में से एक में isme masdar दिया रहेगा, तो आप लोग को पहचान लेना है, देख लेना है कि कौन सा ऐसा इस्म है, कौन सा ऐसा नाम है जिससे आगे का इस्म बन सकता है, नाम बन सकता है। या फिर देखिए पहचानने का, isme masdar पहचानने का अलामत मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, चिन्ह लिख दी हूँ, कैसे पहचानेंगे कि कोई भी नाम, कोई भी शब्द isme masdar है कि नहीं है, इसका मैं चिन्ह लिख दी हूँ। कोई भी शब्द अगर isme masdar है तो उसके लास्ट में ना रहेगा, ना, जैसे कि लिखना, पढ़ना, खेलना, हंसना, कूदना, ठीक है, दौड़ना, भागना, तो लास्ट में क्या रहे, ना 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 ना, ठीक है। तो जिस भी इस्म, जिस भी नाम के लास्ट में ना रहे उसको आप लोग बोल देंगे isme masdar। ये पहचानने का ट्रिक है, लास्ट में ना रहेगा। अब देखिए नाना एक शब्द है, तो नाना के लास्ट में भी ना है, लेकिन नाना isme masdar नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नाना की, नाना तो एक नाम है, ठीक है, लेकिन ना, नाना से क्या दूसरा नाम बन रहा है? नाना वाला, नाना वाली, ऐसा थोड़ा ना होता है। तो नाना के भले ही लास्ट में ना है, लेकिन नाना isme masdar नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग को ध्यान में रखना है, लास्ट में ना है तो देख लीजिए एक बार कि उस इस्म, उस नाम के आगे भी कोई नाम बन रहा है कि नहीं। अगर बन जा रहा है इसके तरह, लिखना से लिखने वाला, लिखावट लिखने वाली लिखता है, तो अगर इस तरह बन जा रहा है तो आप लोग उसको आसानी से isme masdar टिक कर देना। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, isme mastaq। Isme mastaq किसे कहते हैं? वह इस्म है जो खुद तो मसदर वगैरह से बने लेकिन उससे फिर कोई लफ्ज़ ना बने। यहाँ पर बोला जा रहा है कि isme mastaq वह इस्म है, वह नाम है जो खुद तो isme masdar से बना हो, ठीक है, लेकिन उससे फिर कोई दूसरा लफ्ज़, दूसरा कोई नाम, दूसरा कोई भी कोई भी शब्द ना बने, उसे कहते हैं हम लोग isme mastaq। जैसे कि लिखना से लिखने वाला तो बन गया, लिखना से लिखने वाला बन गया, लेकिन अब आप लोग सोचेंगे कि लिखने वाला के आगे भी और कुछ बना दे तो क्या और कुछ बनेगा? नहीं बनेगा। तो इसमें लिखने वाला हो जाएगा आप लोगों का isme mastaq। लिखना हो गया isme masdar, और मसदर से क्या बना है, लिखना से क्या बना है, लिखने वाला। तो लिखने वाला के आगे भी कुछ और बन सकता है? नहीं बन सकता है। अब लिखने वाला के आगे अब क्या बनेगा? कुछ नहीं बनेगा। तो लिखने वाला हो जाएगा आप लोगों का isme mastaq। तो वही बोला जा रहा है कि isme mastaq वह इस्म है, वह नाम है जो खुद तो मसदर से बना हो, देखिए मसदर लिखना क्या है, इसमें मसदर है तो मसदर से बना हुआ है, लेकिन अब इसके आगे भी कोई लफ्ज़ ना बन सके, लिखने वाला के आगे अब दूसरा कोई लफ्ज़, दूसरा कोई शब्द नहीं बन सकता, तो उसको बोला जाता है isme Mastaq. लिखना से लिखावट बन गया, लेकिन लिखावट के आगे अब क्या बन सकता है, कोई भी शब्द नहीं बन सकता, तो लिखावट हो गया आप लोगों का क्या, isme Mastaq. हंसना से हंसी बन गया, लेकिन हंसी से आगे अब कुछ दूसरा नाम बन सकता है, नहीं बन सकता है, तो हंसी हो गया आप लोगों का isme Mastaq वगैरह वगैरह, जो मसदर से बने लेकिन फिर उससे आगे कोई दूसरा इस्म, दूसरा शब्द, दूसरा लफ्ज़ ना बन सके, उसको बोला जाता है isme Mastaq. I think आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, isme Jamid. Isme Jamid किसे कहते हैं? वह इस्म है, isme Jamid वह नाम है जो ना खुद किसी इस्म से बना हो और ना उससे कोई दूसरा इस्म बने। लो भाई, isme Jamid वह नाम है, वह इस्म है जो ना खुद किसी इस्म, जो ना खुद किसी नाम से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा नाम बन सके, उसे कहते हैं हम लोग isme Jamid. जैसे कि दरख्त। अब देखिए दरख्त किसी दूसरे नाम से बना है? नहीं, दरख्त तो अपने आप में एक नाम है, ठीक है, नया नेम है, आप बोल सकते हैं यूनिक नेम, ठीक है। तो दरख्त ये क्या है, एक इस्म है, नाम है जो कि दूसरे इस्म से नहीं बना हुआ है और ना ही दरख्त से कोई अगला इस्म, दूसरा नाम बन सकता है। दरख्त से अब आगे क्या बनाएंगे? लिखना से तो लिखने वाला बना दे रहे थे, लिखावट बना दे रहे थे, लेकिन अब दरख्त से क्या बनाएंगे? दरख्ती <laughs> नहीं, दरख्ती भी नहीं होगा। तो दरख्त क्या हो गया आप लोगों का isme Jamid, ठीक है, जिस जो खुद ना किसी इस्म से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा इस्म, कोई दूसरा नाम बने, उसे कहते हैं हम लोग isme Jamid. तो दरख्त है, उसी तरह है चट्टान, चटाई, ईंट वगैरह वगैरह, जिस नाम से कोई दूसरा इस्म ना बन सके उसे कहते हैं हम लोग isme Jamid. I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये तीनों टॉपिक समझ में आए तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि हाँ हमें समझ में आ गया है, और कोई भी कंफ्यूजन है तो भी आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, रुके हुए थे, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।